हाँ जी, नमस्कार विद्यार्थियों। आज बसंत पंचमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज सरस्वती माँ का आपने पूजन किया होगा। मैं आज सरस्वती पूजन के साथ ही यूट्यूब पर अपनी ज्योग्राफी की क्लासें नियमित रूप से आपके सामने लेके आऊँगा। मेरा जो चैनल है वो है ज्योग्राफी बाय देशराज चौधरी और इस चैनल पर आप भूगोल की कक्षाएँ नियमित रूप से पढ़ोगे, जिसमें आपको भारत का भूगोल, राजस्थान का भूगोल और रीट, पटवार, पीएसआई, आरएस से संबंधित स्टडी मटेरियल आपको यहाँ पर उपलब्ध कराया जाएगा। ज्योग्राफी के टेस्ट भी करवाए जाएँगे, साथ में आपको ज्योग्राफी से संबंधित जो भी टॉपिक वाइज एक एक टॉपिक को सॉल्व करवाया जाएगा। ज्योग्राफी बहुत बड़ा सिलेबस है, रीट लेवल वन और रीट लेवल टू एग्जाम पास में है, स्टेनो का एग्जाम पास में है, तो इन सब्जेक्टों का बहुत बड़ा वेटेज है इन एग्जाम्स के अंदर, बहुत सारे क्वेश्चन आएँगे। तो मैं इन सारी चीज़ों को आपको कराते हुए नियमित क्लासें रहेंगी। एक ज्योग्राफी का पहला ही बिंदु है जिसका नाम है भूगोल का सामान्य परिचय, उसकी मैं आपके सामने चर्चा करूँगा आज। तो आपको विद्यार्थी करना क्या है, मैं काफ़ी समय से ऑफलाइन पढ़ा रहा हूँ, आप सब जानते हैं, आपका बहुत लाड़ और प्यार मेरे ऊपर रहा है, आप लोग नियमित रूप से मेरे से पढ़ते रहें। तो आपसे यही निवेदन करूँगा कि आप लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस यूट्यूब चैनल पर ज्योग्राफी के कंटेंट देखें, ज्योग्राफी को पढ़ें, ज्योग्राफी मेरे साथ रेगुलर क्लासेस में जुड़ें, क्योंकि काफ़ी समय से कई स्टूडेंटों के फ़ोन मैसेज आते थे कि सर आप यूट्यूब पे नहीं पढ़ाते हो क्या, तो मैंने अभी तक कोई यूट्यूब पर क्लास नहीं ली थी, तो अब ये पहली बार मैंने ये यूट्यूब पर टेक्निकल जानकारी कम है, इसीलिए काफ़ी लोगों से मदद लेने के पश्चात ये चीज़ें मैं चालू कर रहा हूँ। और जैसा कि आप जानते हो ज्योग्राफी एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है और इसको समझाने के लिए मुझे काफ़ी समय भी लगेगा, तो आप लोगों को नियमित रूप से क्लासें लेनी है, जुड़ना है और जुड़ने के पश्चात आपको पढ़ाई करनी है। तो जो पहला ही ज्योग्राफी का सामान्य परिचय जो हमारा टॉपिक है उसकी थोड़ी सी आपको जानकारी आज मैं दूंगा। देखिए, पहला ही बिंदु है कि भूगोल का जनक किसे कहते हैं, ज्योग्राफी का पिता किसे कहते हैं, ज्योग्राफी लेखन का जो कार्य किया वो सर्वप्रथम किसने किया, तो भूगोल का जनक किसे कहा गया है बिंदु, आ, इसके लिए हम बात करेंगे हिकेटियस को। भूगोल का जनक किसे कहा गया, हिकेटियस को। और हिकेटियस का जो जन्म है वो कब हुआ, 550 ईसा पूर्व। और हिकेटियस का जन्म जो हुआ वो कहाँ पर हुआ विद्यार्थियों, मिलेटस में।
तो विशेष रूप से याद रखना है कि भूगोल का जनक किसे कहा है? हिकेटियस को। और इनका जन्म कहाँ हुआ? मिलेटस में। कितने वर्ष पूर्व? तो ईसा के जन्म से 550 ईसा पूर्व। और इसके बारे में एच एफ टॉजर, इस विद्वान को विशेष रूप से याद रखेंगे कि भूगोल का जनक हिकेटियस को किसने कहा है? तो किसने कहा है? एच एफ टॉजर ने इसे भूगोल का जनक कहा है, भूगोल का पिता कहा है। अगर हम बात करें, इनकी एक पुस्तक है जो बहुत चर्चित रही है, जिसका नाम है जसप्रियोडस। ये पुस्तक बहुत ही चर्चित पुस्तक है। इन्होंने भूगोल, भूगोल में इन्होंने पृथ्वी का वर्णन किया है, पृथ्वी का अध्ययन किया है और उसी को क्या नाम दिया है? भूगोल नाम दिया है। अगर हम बात करें, विशेष रूप से याद रखना है, अगला बिंदु है हमारा दूसरा ही कि व्यवस्थित या क्रमबद्ध भूगोल का जनक किसे कहते हैं। विशेष रूप से याद रखना है, मैंने कहा पहले कि भूगोल का जनक, अब कह रहा हूं मैं कि व्यवस्थित या क्रमबद्ध भूगोल का जनक किसे कहते हैं। तो अगर ऐसा कहीं पर आता है तो किसको कहते हैं? इरेस्टोस्थनीज को व्यवस्थित या क्रमबद्ध भूगोल का जनक कहते हैं। ये इनका जन्म हुआ दो सौ छिहत्तर ईसा पूर्व यूनान में इनका जन्म हुआ था। कहां पर हुआ? यूनान में। अगर पूछ ले कि पुस्तक कौन सी लिखी तो ज्योग्राफिया। कौन सी पुस्तक लिखी? ज्योग्राफिया पुस्तक लिखी थी। अब सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो केबी में पूछा गया है, नेट के अंदर, जेआरएफ के अंदर पूछा गया है कि भूगोल के लिए ज्योग्राफी शब्द का प्रयोग किसका? जी आर ए पी, ज्योग्राफी शब्द का प्रयोग किसने किया? अगर ऐसा प्रश्न पूछा जाता है तो किसने किया? इरेस्टोस्थनीज ने भूगोल के लिए ज्योग्राफी शब्द का प्रयोग किया। लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है, ये ज्योग्राफी शब्द जो प्रयोग किया वो ग्रीक भाषा के दो शब्दों से, geo plus graphos, geo plus graphos से बना और इसका ज्योग्राफी का नामकरण पहली बार किसने दिया? इरेस्टोस्थनीज ने। तीसरा, आधुनिक भूगोल का जनक किसे कहते हैं? आधुनिक भूगोल का जनक अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को कहते हैं। किसे कहते हैं? अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को। इनके बारे में आप जब पढ़ोगे तो इरेस्टोस्थनीज ने ज्योग्राफी के अंदर व्यवस्थित किया, क्रमबद्ध किया, वैज्ञानिक अध्ययन किया भूगोल का, और इन्होंने पृथ्वी की परिधि, पृथ्वी की परिधि का भी अध्ययन करने का प्रयास किया, गणना की थी इन्होंने। और पृथ्वी की किसने की थी? इरेस्टोस्थनीज ने। अब बात करें हम कि आधुनिक भूगोल, आधुनिक भूगोल का जनक अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को कहते हैं और हम्बोल्ट का जन्म 14 सितंबर सत्रह को हुआ था। कब हुआ? सत्रह को। और अगर पूछ ले, इनकी पुस्तक बहुत ही चर्चित पुस्तक है सबसे ज्यादा, कौन सी? कॉस्मोस। इस पुस्तक में इन्होंने अंतरिक्ष की जानकारी दी है, अंतरिक्ष का अध्ययन किया है, जो हमारे ग्रह, उपग्रह, तारे इत्यादि का अध्ययन इन्होंने किया। किस पुस्तक में? कॉस्मोस में। किसने किया? तो आधुनिक भूगोल का जनक किसे कहेंगे? अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को, या ए वी हम्बोल्ट के नाम से भी इसे जाना जाता है। अब बात करें कि विश्व में सर्वप्रथम मानचित्र किसका निर्माण? मानचित्र का निर्माण करता कौन है? पहली बार वर्ल्ड में जो विश्व मानचित्र का निर्माण किया वो किसने किया? अनेक्जिमेंडर ने सर्वप्रथम मानचित्र का निर्माण किया था, याद रखेंगे। अब बात करें हम विश्व ग्लोब का निर्माण करता। देखिए पहले मैंने कहा कि विश्व में सर्वप्रथम मानचित्र का निर्माण किसने किया, तो किसने किया? अनेक्जिमेंडर ने। अगला प्रश्न है हमारा कि विश्व में सर्वप्रथम ग्लोब किसका निर्माण हो रहा है? ग्लोब का निर्माण करता कौन है? मार्टिन बेहम। कौन है? मार्टिन बेहम ने सर्वप्रथम किसका निर्माण किया? ग्लोब का निर्माण किया था। अगर पूछ ले उन्नीसवीं सदी में भूगोल की दो शाखाएँ, दो शाखाएँ हो गई, दो भाग हो गए, कौन कौन से? पहला भौतिक भूगोल, कौन सा? भौतिक भूगोल, और दूसरा मानव भूगोल। मानव, मानव के अधिकार, मानव के चारों तरफ का वायुमंडल, मानव और पर्यावरण के मध्य का संबंध, सब किसके अंतर्गत पढ़ेंगे? मानव भूगोल के अंतर्गत। और भौतिक भूगोल में क्या पढ़ेंगे? पृथ्वी, पृथ्वी की आंतरिक संरचना, समुद्री भूगोल, जलवायु, चट्टानें, पृथ्वी का वा, वातावरण से संबंध, तो इन चीजों को हम भौतिक भूगोल के अंदर विस्तृत पढ़ेंगे। पोलिडोनियस, आपने नाम सुना होगा, पोलिडोनियस, इसने सर्वप्रथम किसका प्रयास किया? पोलिडोनियस ने किसका? अगर पूछ ले भौतिक भूगोल का निर्माण कार्य का प्रयास किया था। दूसरा अगर हम बात करें कि मानव भूगोल का जनक कार्ल रिटर, कार्ल रिटर को कहते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा मानव भूगोल में जो कार्य किया वो रेटजेल ने। किसने किया? रेटजेल ने इसके ऊपर सबसे ज्यादा कार्य किया है।
और इसकी एक शिष्या थी कुमारी सैम्पोल, तो उसने भी कार्य किया है। लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ जानकारी तो भौतिक भूगोल के बारे में अगर आए कि भौतिक भूगोल के बारे में लेखन कार्य या भौतिक भूगोल का जनक कौन है, पोलिडोनियस। भारत का मानचित्र बनाने का प्रयास किसने किया? आपको अगर कहीं पर पूछ ले कि भारत का पहली बार मानचित्र बनाने का जो प्रयास किया था वो वो किसने किया? विलियम लैम्बटन ने। ये विलियम लैम्बटन अंग्रेजों के शासनकाल में, जब अंग्रेज भारत में आए ईस्ट इंडिया कंपनी के पश्चात 1700 से 1800 ईस्वी का जो समय था, उस समय पर उन्होंने भारतीय राजा महाराजाओं के शासनकाल में पहली बार भारत का मानचित्र निर्माण का प्रयास किया और वो किसने किया? विलियम लैम्बटन ने। इसके पश्चात जेम्स रेल रेनले, इसको भारत में एक मानचित्र निर्माता भी कह सकते हैं हम, इन्होंने बहुत प्रयास किया और लगभग इन्होंने भारत का मानचित्र जो बनाया था वास्तविक मानचित्र मानचित्र से मिलता जुलता है। और तीसरा है जॉर्ज एवरेस्ट, ये बहुत ही महत्वपूर्ण विद्वान है। अगर हम बात करें माउंट एवरेस्ट का नाम सुना होगा, ऐसे ही माउंट एवरेस्ट पर को जो फतेह करने वाला व्यक्ति था वो कौन था? जॉर्ज एवरेस्ट। इसी प्रकार एवरेस्ट ने भी भारत के मानचित्र का निर्माण किया था, भारत का मानचित्र बनाया था। अगर हम बात करें कि भारत देश में भूगोल को अध्यापन कार्य, तो लगभग 1920 से 22 के दशक में, 1920 से 22 ईस्वी में भारत देश में भूगोल को विषय के रूप में पढ़ाना स्टार्ट किया था। क्योंकि जब मैंने पहले बात की, सबसे पहली जो बात हुई हमारी कि साहब हिकेटियस, हिकेटियस के समय पर जो भूगोल पढ़ा जाता था वो एक विषय के रूप में ना हो करके वो किस रूप में था? वो विषय के रूप में ना होकर के एक दर्शन शास्त्र, फिलॉसफी की एक शाखा के रूप में था। और इन्होंने जो लिखा वो ग्रीक भाषा में भूगोल का लेखन कार्य किया था। तो ठीक है विद्यार्थियों, आज इतनी ही चर्चा करेंगे हम इस भूगोल के अंदर। तो सबसे पहले मैं आपसे एक निवेदन करूंगा, आप लोग जितना ज़्यादा मुझे चाहते हो और जितना मुझसे ज़्यादा पढ़ना का पढ़ना चाहते हो, जितना मैं जानता हूँ उससे ज़्यादा करने का प्रयास करूँगा और पढ़ाने का प्रयास करूँगा। आपको नियमित क्लासें लेकर के आऊँगा। ये निःशुल्क क्लासें हैं, यूट्यूब के ऊपर मैं अपना चैनल बना रहा हूँ। आप लोगों का सहयोग चाहिए, आप लोग ही ऊपर उठाएंगे मुझे। आपका एक एक सब्सक्राइबर, एक एक लाइक मुझे प्रोत्साहित करेगा, प्रोत्साहन देगा कि मैं आगे काम करूँ। तो विद्यार्थियों प्लीज़ मेरी एक रिक्वेस्ट है कि मेरा जो आज ही मैंने स्टार्ट किया है, तो आपको यूट्यूब के ऊपर सर्च क्या करना है, ज्योग्राफी बाय देशराज चौधरी सर। मैं भूगोल के तीनों ही बिंदु आपके, चाहे आरएस की तैयारी करने वाले विद्यार्थी हैं, पीएसआई की करने वाले हैं, पटवार की, रीट की, ग्राम सेवक की, जो भी विद्यार्थी आपको जुड़ें, आप लोग सहयोग करें, एक दूसरे को बताएं और भूगोल की नियमित कक्षाएं मैं आपके सामने लेकर आऊँगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामनाएं, जय हिंद, जय भारत।